इवेंट लाइंड अप है, वो है कल, RBI की मोनेटरी पॉलिसी, तीन दिन की मोनेटरी पॉलिसी है, उसका एक आउटकम, आज भी obviously वो मीटिंग चल रही है, कल से स्टार्ट हुई थी, लेकिन ultimately most important दिन तो कल है, क्ल उसका आउटकम सामने आएगा, तो नीरा जी के पास चलते है और जान लेते हैं कि क्या हम expect कर सकते हैं इस मोनेटरी पॉलिस से, नीरा जी बताइए, देखें, RBI के सामने एक बड़ी चुनौती है, कि एक तरफ growth manage करना है, दूसरी तरफ inflation भी, inflation का ज्यादा असर आपका imported है, तो उसके pressure में काम करना पड़ेगा, तो अनुमान ये लगा जा रहा है कि rate hike होगी, लेकिन बहुत जादा नहीं होगी, इस बार शायद 35 basis point या 25, हला कि street divided है, लोगों को जादा तर लगता है कि शायद 35 basis point कर सकते हैं, लेकिन D.K.J.C. को लगता है कि 25 basis point करना चाहिए, टेपर डाउन इसलिए क्योंकि जब हम ये कह रहे हैं कि ग्रोथ फोकस सरकार का तो ही है, RBI का भी होगा, क्योंकि अभी कुछले कुछ महीनों में आपने देखा होगी, credit growth जो है 18-20% पर गई है, और liquidity crunch ना हो, क्योंकि deposits अभी उतने आ नहीं रहे हैं, क्योंकि deposit rates अभी उतने बढ़े नहीं हैं, तो ये बीच बीच में रिपोर्ट्स भी दूसरा सवाल ये उट रहा है, कि inflation लगातार नीचे आया है, तो क्या वो अपने targets को कोई change कर सकते हैं, क्या, तो इसमें शायद नहीं change करेंगे, ना target change करेंगे, नहीं जो GDP का growth change करेंगे, इस पूरे financial year के लिए, अलाकि उनका जो भी जो नोंने लक्ष रखा, उससे बहुत आना है, और उसके पीछे logic ये दिया जा रहा है, कि जो winter season होता है, इसमें खास तोर पे जो food inflation है, वो तेजी से गिरता है, और crop जो आने वाली wheat के वो भी बहुत रोबस्त होगी, तो ये expectation है कि अगले 3-4 महीनों में inflation और तेजी से नीचे आएगा, तो शायद control में सारी चीज कर सकता है, वो अपनी commentary को change कर सकता है, तो commentary फिलाल वो change नहीं करेंगे, hawkish ही रखेंगे वो, फरवरी की policy जब आएगे, उसमें वो अपने commentary में या rate को pause कर दें, वो हो सकता है, लेकिन अभी फरवरी तक data dependent रहना पड़ेगा, कि inflation कैसे move होता है, सरकार की planning budget के तौर पे कैसे लिखती है, और FED क्या करता है, क्योंकि आजकर बहुत साइच चीजा FED से कंट्रूल हो रही है, तो इन तीनों को अगर आप देखें, तो उस पे सारी कुछ कमेंटरी होगी, लेकिन मोटे तोर प्यास होगी, कमेंटरी होकिस रहेगी, और कोई भी टार्गेट चेंज नहीं होंगे, ना तो GDP के और ना ही inflation के.